नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे University Update यूट्यूब चैनल में। और आज की जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी आप सभी दिल्ली विश्वविद्यालय के सभी स्टूडेंट्स के लिए जो दो हज़ार बाईस सत्र का एग्ज़ाम दिए थे। आज हम बात करेंगे आपके रिजल्ट पर, कब आपका रिजल्ट कह सकते हैं या कोई बच्चा उसे कहेगा स्कोर कार्ड, बिल्कुल दोनों एक ही है, उस पर हम बात करेंगे कब तक आपका स्कोर कार्ड आएगा और स्कोर आ, स्कोर कार्ड आने के बाद आपका जो है कब तक एडमिशन होगा, कब तक कट ऑफ आएंगी, तो उन सभी बातों पे आज हम इस पे डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लें आपके आंसर की पर। तो आंसर की आपकी नौ तारीख को आई थी, ग्यारह तारीख तक आपको जो है चैलेंज करने के लिए दिया गया था। चैलेंज करने का मतलब है कोई क्वेश्चन अगर गलत होता है तो उसको बच्चा चैलेंज करता है, क्वेश्चन के लिए कुछ फीस भरी जाती है और उसके बाद एनटीए जो है, एनटीए ने आपका एग्जाम लिया है, एनटीए जो है उसका सही आंसर बताता है। अगर उस जो क्वेश्चन है उसका जो अगर आंसर गलत होता है, गलत पाया जाता है, तो उसको आपको सभी को जो है बोनस मार्क्स मिल जाते हैं। चार, एक क्वेश्चन चार आपका अंक का होता है, समझ गए। बात करेंगे आपका स्कोर कार्ड। स्कोर कार्ड आने से पहले एक फाइनल आंसर की आएगी। फाइनल की फाइनल आंसर की आने के बाद आपका एक स्कोर कार्ड आएगा और स्कोर कार्ड में आपके जो एंट्रेंस के नंबर होते हैं वो मिलेंगे। यहाँ पर आपके चार सौ में से और दो सौ में से मिलते हैं और उसी के बिहाफ पे आपको जो है एडमिशन मिलता है। तो जब भी स्कोर कार्ड आएगा उसको दो सौ में से या चार सौ में से आपको मिला होगा। जैसे कि आपका साइंस फील्ड के हैं तो आपके दो सौ में से होते हैं, अगर आप आर्ट्स फील्ड के हैं तो आपके चार सौ में से दिए होते हैं, समझ गए। बात करेंगे जो हमारी फाइनल आंसर की है, जो एनटीए देगा हमें, जो चैलेंज करने के बाद हमें जो आंसर की मिलती है वो कब तक आएगी। देखिए अभी ग्यारह तारीख लास्ट डेट रखी गई थी, पाँच दिन हो, हो चुके हैं अब तक, मतलब सोलह तारीख आज हो चुकी है, पाँच दिन आपके हो चुके हैं। जैसा मैं बता रहा हूँ आपको, ये अभी जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं, यूजीसी नेट का हुआ है और जो भी एग्ज़ाम हुए उनकी हिसाब से, उनके हिसाब से मैं आपको ये बता रहा हूँ। देखिए आपकी आंसर के आने में भी टाइम लगेगा, क्योंकि अभी जो है हाई कोर्ट का भी इस समय जो है फॉर्म भी भरे जा रहे थे, सीटेट के भी फॉर्म भरे जाते, तो काफ़ी मतलब उस समय बिजी शेड्यूल है एनटीए का, समझ गए। और अभी ऐसी कोई अलग सी कोई मतलब नोटिस जारी करना या कुछ काम करना तो अभी पॉसिबिलिटी नहीं है, समझ गए। बाकी ये लगा के सकते हैं जैसे कि अपना जो यूजीसी नेट का एग्ज़ाम हुआ था, बहुत जल्दी फास्टेड काम हुआ इनका, फॉर्म आए, रिजल्ट आया, बहुत मतलब जल्दी जल्दी काम हुआ था। उस हिसाब से देखा जाए जो आपका DELHI UNIVERSITY ENTRANCE का रिजल्ट है या स्कोर कार्ड है, आपके आंसर की है, आ जानी चाहिए थी, पर अभी तक कोई ऐसा शेड्यूल नहीं देखने को मिला है हमको। पर हाँ, आप ये मान के चल सकते हैं कि अभी सोलह तारीख हो चुकी है तो कुछ तो टाइम लगेगा, क्योंकि एक हफ्ता कम से कम समय लगता है किसी चीज़, नई चीज़ को होने में। जैसे कि आपकी चैलेंज करने के बाद जो फाइनल आंसर की है वो एक हफ्ते तक अंदर अंदर आ जाती है, एक हफ्ते के अंदर आ जाती है। लास्ट ईयर भी इस हिसाब से आई थी, समझ गए। और उसके बाद ही आपका जो है स्कोर कार्ड आता है। स्कोर कार्ड आएगा, स्कोर कार्ड आने के बाद फिर आपका जो है आपके स्टूडेंट डैशबोर्ड पर, स्टूडेंट डैशबोर्ड पे ही आपको जो है कॉलेज कट ऑफ दोनों मिल जाएगी कि आपका किस कट ऑफ में हुआ है, कौन से कॉलेज में हुआ है, उसके हिसाब से आप अपने कॉलेज में जाइए, अपना एडमिशन करा लीजिए, समझ गए।
बात करें अपनी जो फाइनल KI है वो आपको इस हफ्ते के बीच में देखने को मिल जाएगी। जैसे कि आज है आपका वेडनेसडे, तो वेडनेसडे आप लगा सकते हैं कि आज इस महीने में देख, मतलब इस हफ्ते में देखने को मिल जाएगी, समझ गए। और इस हफ्ते में देखने के बाद जब आपकी फाइनल KI आएगी और उसके कुछ ही समय बाद जो है लगा, लगा ये आप डेट लगा सकते हैं कि मतलब हफ्ते भर से पहले ही पहले आपका जो है स्कोर कार्ड रिलीज़ कर देगा एनटीए। एनटीए जैसे स्कोर कार्ड रिलीज़ करता है वैसे ही आपका जो है कट ऑफ बननी शुरू हो जाती है। कट ऑफ में जिसके अधिक नंबर होते हैं उस हिसाब से कॉलेज जो है प्रोवाइड होते चले आते हैं। और ये इनकी एक कट ऑफ भी जारी होती है, कट ऑफ जारी होगी, कट ऑफ मेरिट की भी अलग जारी होगी और एंट्रेंस की अलग जारी होगी, हर कैटेगरी की अलग होगी। एक कैटेगरी की देखी जाए तो जनरल की कैटेगरी के सारे स्टूडेंट अलग होंगे, एससी कैटेगरी के अलग होंगे, ओबीसी के, ईडब्ल्यूएस के सबकी अलग अलग होगी और मेरिट और एंट्रेंस की दोनों की अलग अलग आती है कट ऑफ। कट ऑफ के बिहा जो बिहाफ पे ही आपको जो है DELHI UNIVERSITY में एडमिशन मिलता है, नॉर्थ कैंपस और साउथ कैंपस। समझ गए। ये सभी बातें थी आप सभी को जाननी ज़रूरी थी, इसलिए आप सभी को ये बताया गया। और मेरे पास काफ़ी ऐसे कमेंट भी आए कि भैया बहुत दिनों से वीडियो नहीं आ रही है, कुछ जानकारी दीजिए, कब तक KI आएगी या कब तक हमारा स्कोर कार्ड आएगा। तो मेरे, मुझे जो भी पता चला, जो भी जानकारी मिली, उस हिसाब से मैंने आपको बता दिया। और जो भी आगे जानकारी मुझे मिलती है उसके हिसाब से मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। अभी आप ये मान के चल सकते हैं कि इस हफ्ते में आपकी KI जो है फाइनल KI जो है देखने को मिल जाएगी, समझ गए। और उसके बाद ही आपका स्कोर कार्ड आएगा। और जैसे भी कोई इन्फॉर्मेशन आएगी तो आपको मैं हाल फिलहाल जल्दी से ही जल्दी दे दूंगा इन्फॉर्मेशन। वैसे अभी थोड़ा बिजी शेड्यूल है और जैसे भी मैं फ्री होता हूँ आप सभी को सभी इन्फॉर्मेशन मैं टाइम टू टाइम देता रहूँगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।